India टीवी में आपका स्वागत है। 2019 लोकसभा चुनाव से पहले Rahul Gandhi पर एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, जिसके मुताबिक Rahul Gandhi 2019 लोकसभा चुनाव जीतने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, जिसके मुताबिक Rahul Gandhi किसी की भी मदद लेने के लिए तैयार है। इस पर सबसे बड़ा खुलासा हुआ है Rahul Gandhi के हाल ही में हुए विदेशी दौरे को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, जिसमें Rahul Gandhi एक खास विदेशी शख्स से मिलते हैं और उन उनसे 2019 लोकसभा चुनाव के लिए मदद मांगी है, जिसमें वो Rahul Gandhi और Congress पार्टी को 2019 लोकसभा चुनाव जिताने के लिए, जिसमें वो अपनी रणनीति और अपने प्लान के तहत Congress को जिताने के लिए पूरी कोशिश करेंगे। इसमें Rahul Gandhi अब बुरी तरह फंसते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि भारत के चुनाव में अगर Rahul Gandhi किसी विदेशी शख्स की मदद ले रहे हैं, किसी विदेशी एजेंसियों का मदद ले रहे हैं 2019 लोकसभा चुनाव में Modi को हराने के लिए, तो ये भारत के लिए काफ़ी खतरनाक और चिंताजनक विषय है, क्योंकि Rahul Gandhi जिस तरीके से विदेशी लोगों की मदद मांग रहे हैं, जिस तरीके से विदेशों में दौरा करते रहते हैं, उसको लेकर लोगों के मन में सवाल उठते हैं कि आखिर Rahul Gandhi किस हैसियत से विदेशों में जा रहे हैं और वहां पर जाके वो लोगों से मिल रहे हैं। 2019 लोकसभा चुनाव के लिए Rahul Gandhi ने अपनी पूरी रणनीति बनाने पे लगे हुए हैं, इसीलिए वो विदेशी दौरों पे जा रहे हैं और वहां पर बाहर के लोगों की मदद ले रहे हैं और उनसे विदेशी लोगों से इसके बारे में राय ले रहे हैं। और आप लगा सकते हैं कि Rahul Gandhi जब भारत के चुनाव हैं और उसमें विदेशी लोगों की मदद मांग रहे हैं, तो ये मुद्दा कितना गंभीर और कितना खतरनाक विषय है कि Rahul Gandhi भारत के प्रधानमंत्री को हटाने के लिए, भारत के प्रधानमंत्री को चुनाव चुनाव में मात देने के लिए विदेशी लोगों की मदद ले रहे हैं। इसमें सबसे बड़ा खुलासा जो हुआ है, Rahul Gandhi ने इसी रणनीति के तहत हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर और मशहूर राजनीतिक रणनीतिकार SteveJarding को अपने साथ जोड़ा है। और इसमें एक चौंकाने वाला खुलासा हुआ है कि जिसके मुताबिक samajwadi party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने साल 2017 के विधानसभा चुनाव में SteveJarding की सेवाएं ली थी। लेकिन आपको पता होगा 2017 के विधानसभा चुनाव में किस तरह से samajwadi party को हार का सामना करना पड़ा और फिर Rahul Gandhi उसी शख्स को 2019 लोकसभा चुनाव के लिए Congress पार्टी का चुनावी रणनीतिकार बनाने जा रही है। तो ये एक बहुत ही खतरनाक कदम जो राहुल गांधी उठा रहे हैं, जो राहुल गांधी अब विदेशों की मदद ले रहे हैं, विदेशी दौरों पर जाके विदेशी लोगों से भारत के 2019 लोकसभा चुनाव को लेकर मदद मांग रहे हैं। तो ये कितना खतरनाक होगा कि 2019 लोकसभा चुनाव में सारे विदेशी लोग, जितने भी भारत के दुश्मन हैं, वो सारे 2019 लोकसभा चुनाव में Modi को हराने के लिए एकजुट हो रहे हैं और Modi के खिलाफ किसी भी हद तक जाने के लिए वो अपनी रणनीति बना रहे हैं। इससे पहले आपने देखा होगा जिस तरीके से वामपंथियों ने पीएम Modi के खिलाफ साजिश रची थी, वामपंथियों ने, Modi सरकार ने वक्त रहते हुए उनको गिरफ्तार कर लिया है और उसके बाद राहुल गांधी ने उनके बचाव में कहा था कि इस देश में सिर्फ आरएसएस के लिए जगह है और बाकी दलों के विचारों के लिए कोई जगह नहीं है। आपको बता दें, वामपंथी जिस तरीके से पीएम Modi के खिलाफ साजिश रच रहे थे और उसके बाद उनके पकड़े जाने के बाद उनका नक्सली कनेक्शन आया था, तो उसके बाद राहुल गांधी का उनको सपोर्ट करना इसमें दिखाता है कि राहुल गांधी किस हद तक Modi विरोध में जा सकते हैं। Modi के खिलाफ आवाज़ अपनी बुलंद कर रहे हैं। उसमें पहले राहुल गांधी को आपने देखा होगा कि राहुल गांधी राजनीति में उतने सक्रिय नहीं रहते थे। राहुल गांधी बहुत कम बोलते और जब वो सत्ता में थे तो तब उनका मुंह खुलता नहीं था राहुल गांधी का। लेकिन धीरे-धीरे जब उनकी ज़मीन पूरे हिंदुस्तान से खिसकने लगी, जब वो सारे चुनाव हारने लगे, जब उनके पास कोई स्टेट बचा ही नहीं, उसके बाद राहुल गांधी अब जिस तरीके से 2019 लोकसभा चुनाव के लिए अब अपनी पूरी कोशिश पे लगे हुए हैं, जिसमें वो हर किसी की मदद लेना चाहते हैं, जिसमें चाहे वो विदेशी हो, चाहे वो भारत का दुश्मन हो, कोई भी हो, उसकी हेल्प लेना चाहते हैं और Modi को किस कैसे भी चुनाव 2019 में हराना चाहते हैं, जिसमें वो सबसे बड़ा मकसद राहुल गांधी का है कि हम कैसे भी Modi को सत्ता से हटाएं। और पहले तो वो 2019 लोकसभा चुनाव जीत नहीं पाएंगे। अगर किसी तरह 2019 में महागठबंधन किसी तरह अगर चुनाव जीतता है तो राहुल गांधी सोच रहे हैं कि कोई ऐसे शख्स को फिर प्रधानमंत्री बना दिया जाए जो फिर उनके रिमोट के अनुसार चलता रहे रोबोट की तरह।